आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत द्वारा मस्जिद मदरसे में जाकर उलेमाओं से मुलाकात करने पर तरह तरह की प्रतिक्रियाएँ सामने आने लगी है। कांग्रेस ने कहा कि ये उनकी भारत जोड़ो यात्रा का असर है कि आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत इमामों और मुस्लिम समुदाय के लोगों के पास पहुँच गए। कांग्रेस के मीडिया एवं प्रचार प्रमुख पवन खेड़ा ने ट्वीट किया, अभी भारत जोड़ो यात्रा को मात्र पंद्रह दिन हुए हैं और भाजपा के प्रवक्ता गोडसे मुर्दाबाद बोलने लगे। मंत्री मीडिया से फैलने वाली नफरत पर चिंतित होने लगे और मोहन भागवत इमामों के पास पहुँच गए। आगे आगे देखिए होता है क्या। बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष मायावती ने भी इस मुलाकात पर तंज कसा है। मायावती ने ट्वीट करके अपनी बात रखते हुए कहा कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत द्वारा कल दिल्ली स्थित मस्जिद मदरसे में जाकर उलेमाओं से मुलाकात करने और फिर उनसे अपने आप को राष्ट्रपिता व राष्ट्र ऋषि कहलवाने के बाद क्या बीजेपी व इनकी सरकारों का मुस्लिम समाज व उनके मस्जिद मदरसों के प्रति नकारात्मक रुख व बर्ताव में बदलाव आएगा? यूपी सरकार के मुस्लिम विरोधी होने पर तंज कसते हुए अपने अगले ट्वीट में बीएसपी के अध्यक्ष मायावती ने लिखा है कि यूपी सरकार खुली जगह में कुछ मिनट की अकेले में नमाज पढ़ने की मजबूरी को भी सहन नहीं कर पा रही है तथा सरकारी मदरसों की उपेक्षा करते हुए निजी मदरसों में भी हस्तक्षेप पर उतारू है। किंतु आरएसएस प्रमुख के इस बारे में गहरी चुप्पी के क्या मायने निकल रहे हैं, इस पर भी वे ज़रूर गौर करें। कांग्रेस प्रवक्ता गौरव वल्लभ ने कहा, भारत जोड़ो यात्रा के सिर्फ़ दो सप्ताह हुए हैं और उसके नतीजे आने लगे हैं। भाजपा का एक प्रवक्ता टीवी चैनल पर गोडसे मुर्दाबाद कह रहा है। भागवत जी आज दूसरे धर्म के लोगों के घर जा रहे हैं। ये भारत जोड़ो यात्रा का प्रभाव है।